तो दोस्तो अगर आप भी भेक्सिन लेना चाहते हैं उसके बद में ओनलेन करना चाहते हैं तो दोस्तो आप कैसे कर सकते हैं तो दोस्तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबिल से ओनलेन या रिजिस्टर कर सकते हैं तो वीडियो को एंड तक जरूर देख vaccination के लिए आप online कर सकते हैं या register कर सकते हैं. तो दोस्तों अगर .gov.in अब यहाँ पर देख सकते हैं second number में इसके उपर में simply click कर दिजिए उसकी बद में दोस्तों सबसे पहले उपर में आप जो page आ रहा है coven application इसके उपर में आप simply click कर दिजिए उसकी बद में दोस्तों आपको ये page open हो जाएगा तो यहाँ पर आपका mobile number को देना होगा तो simply आप यहाँ से mobile number दे दिजिए तो दोस्तों जो mobile number आप देंगे उसमें एक OTP भी आएगा तो चलिए मैं mobile number दे देता हूँ उसकी बद में दोस्तों यहाँ get OTP पर click कर दिजिए उसकी बद में दोस्तों आपका mobile पर एक OTP आएगा आप देख सकते हैं OTP भी आ चुका है तो दोस्तों जो mobile number पर आपका OTP आया है simply उस OTP को यहाँ पर आप दे दिजिए तो चलिए मैं यहाँ पर दे देता हूँ उसकी बद में दोस्तों यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं verify proceed इसकी उपर में simply click कर दिजिए तो दोस्तों इसकी बद में आपको यह page open हो जाएगा तो उपर में आप देख सकते हैं photo ID proof यहाँ कि आप जो ID proof से लेना चाहते हैं उस ID proof को यहाँ पर आपको choose करना पड़ेगा तो simply अगर इसकी उपर में click करते हैं तो यहाँ पर आपका other card, driving license, pen card, passport और water ID यह सब कुछ आपको 100 हो जाएगा तो आपके पास में जो ID proof है कर दिजिए तो चलिए मैं other card select कर देता हूँ उसके बद में दोस्तों यहाँ पर आपका other card का number देना होगा अगर आप water ID से लेंगे तो आपको water ID का number देना होगा उसके बद में दोस्तों simply आप यहाँ नीचे name यानि कि जो other card में जो नाम है उस नाम को यहाँ पर आपको देना होगा उसके बद में दोस्तों आप यहाँ पर gender अप select कर लीजिए male या female उसके बद में दोस्तों जो आपका other card में जो year है यानि कि जो साल है उसको खली बस आपको यहाँ पर दे देना है आपको पूरा date of birth नहीं देना है बस आपको year देना है उसके बाद में दोस्तो simply आप यहां से add कर सकते हैं उसके बाद में चलिए दोस्तो मैं आगी का processing बता देता हूँ इसको सबसे पहले में fill up कर देता हूँ दोस्तो इसके बाद में add करने के बाद में आपको ये page open हो जाएगा तो यहां पर आप आपका जितने भी जो save किये हैं यहां पर आपका सब कुछ save हो जाएगा उसके बाद में दोस्तो simply आप नीचे आप देख सकते है इसके उपर में ईफिलय आप के मदकर देखेजिसे उसके बद में दोस्तो right side में आप देख सकते हैं search by district इसके उपर में भी क्लिक कर दूँगा उसके बद में यहां से select state तो यहां पर मैं select कर देता हूँ आप जो state से है आप उसको select कर दीजिए उसके बद में दोस्तों यहां पर select district आप जो district से है उसको आप यहां पर select कर दीजिएगा उसके बद में simply नीचे search के option है इसके उपर में search कर दीजिएगा तो यहां पर आपका जितने भी slot है result आपको लेना चाहेंगे आप उस date को select कर सकते हैं उसके बद में जो जो सेंटर में आपका जो free है वहां पर आपको सो हो जाएगा निचे scroll करेंगे तो आपको बहुंच ज़रा मिल जाएगा तो यहां पर आपको free भी मिलेगा उसका बद में paid यानिकि आपको पैसा से भी लेना पड़ेगा अगर आप पैसा से लेना चाहते हैं तो तो चलिए मैं इस free है उसकी उपर में क्लिक कर देता हूं उसका बदयों स्वẫnब यहां पर simply आपको निचे आप देख सकते हैं टाइम आपको सेट करना पड़ेगा यानि की क्लिक करना पड़ेगा कौन से टाइम में लेना चाहिए या ले सकते हैं तो दोस्तों आप जो टाइम में लेना चाहते हैं उस टाइम को यहां पर आप सिलेक्ट कर जिएगा जैसे मैं इसे सिलेक्ट कर रहा हूं तो ऐसे आप अपना टाइम को सि सिलेक्ट कर सकते हैं उसका बाद में दोस्तो आप नीचे कनफरम है इसके उपर में कॉंफर्म कर दिजいき้ंगा तो आपका registration हो जाएगा तो दोस्तो ऐसे आपना अपना online mobile से वेक्नेशन के लिए register कर सकते हैं Online कर सकते हैं तो दोस्तो वीडियो कह ईसे लगा